Hello students, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम यहाँ पर हिमाचल का अध्ययन कर रहे हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हिमाचल के पानी के चश्मे। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और स्टूडेंट्स, इससे पहले भी हमने हिमाचल के बहुत सारे चैप्टर यहाँ पर प्लेलिस्ट में डाले हुए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक हिमाचल के पानी के चश्मे। तो शुरू करते हैं सेशन आज का हमारा। चश्मा, चश्मा किसे कहा जाता है? भूजल का प्राकृतिक ये बहाव होता है। हिमाचल में मुख्य चश्मे सतलुज और ब्यास घाटियों पर स्थित हैं। हिमाचल में जो है तो सामान्यतः तीन मुख्य प्रकार के चश्मे पाए जाते हैं। तीन मुख्य प्रकार के चश्मे पाए जाते हैं। सबसे पहले है हमारे पास साधारण चश्मे, दूसरा है शुद्ध पानी के चश्मे, तीसरा है गर्म पानी के चश्मे। तो सबसे पहले जो साधारण चश्मे होते हैं वो स्थायी या अस्थायी चश्मे जो जमीन के नीचे से धरातल पर पहुंचता है। और दूसरा है शुद्ध पानी के चश्मे, इनके पानी में खनिज लवण घुले हुए होते हैं। शुद्ध पानी के चश्मों में क्या होता है? खनिज लवण घुले हुए होते हैं। और तीसरा है हमारे पास गर्म पानी के चश्मे, हॉट वाटर स्प्रिंग। यह हिमाचल में अपने औषधीय गुणों के लिए प्रसिद्ध हैं। इनकी उत्पत्ति का कारण धरती के नीचे पिघले हुए मैग्मा को माना जाता है। गर्म गर्म मैग्मा के संपर्क में आने से यह पानी गर्म हो जाता है और चश्मे के रूप में धरती पर आ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है इसका, यह अम्लीय और क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं। कौन होते हैं? गर्म पानी के जो चश्मे होते हैं वो अम्लीय और क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं। इनके पानी में खनिज जैसे कैल्शियम, सिलिका और सल्फर बहुतायत में पाए जाते हैं। नेक्स्ट चश्मा है हमारे पास तत्ता पानी का चश्मा। तो हम यहाँ पर देखते हैं तत्ते पानी के चश्मे को। यह मंडी में नाल देहरा से उनतीस किलोमीटर दूर सतलुज नदी के किनारे पर स्थित है। यह एक प्राकृतिक सल्फर प्राकृतिक सल्फर वाला पानी का चश्मा है जिसमें कई तरह के चर्म रोगों को दूर करने की औषधीय क्षमता है। नेक्स्ट पॉइंट है, नदी का जलस्तर बढ़ने के साथ ही इसका जलस्तर भी बढ़ जाता है। वर्तमान समय में वाटर राफ्टिंग के लिए यह एक पर्यटक स्थल विकसित हुआ है, परंतु कौल बांध परियोजना से जलाशय जलमग्न हो गया है। नेक्स्ट गर्म पानी का चश्मा है हमारे पास मणिकर्ण। यह कुल्लू से 45 किलोमीटर की दूरी पर है। यह पार्वती नदी के तट पर है। इसका तापमान पानी के क्वथनांक से भी अधिक है। इसके पानी में न तो सल्फर है न ही लौह तत्व है, बल्कि माना जाता है कि यह एक रेडियोधर्मी चश्मा है। यह पानी इतना गर्म है कि इसमें दालें और चावल भी उबालकर पकाए जाते हैं। यहाँ लोग कई बीमारियों जैसे निमोनिया, मांसपेशियों की अकड़न आदि के इलाज के लिए यहाँ पर आते हैं।
आगे यहाँ पर जो है तो मणिकर्ण के बारे में एक छोटी सी स्टोरी है कि इसका नाम ऐसे क्यों पड़ा मणिकर्ण। तो एक दंत कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती यहाँ पर स्नान कर रही थी, तभी उनके कान की बाली कुंड में जा गिरी। जब उन्होंने भगवान शिव को बताया तो वे बहुत क्रोधित हो गए। उन्होंने अत्यधिक क्रोध भरी आँखों से कुंड की तरफ़ देखा तो पानी में हज़ारों कान की बालियाँ तैरने लगी तथा पानी उबलने लगा। तभी से इस चश्मे का पानी खौल रहा है। इसके पश्चात इस स्थान का नाम मणिकर्ण पड़ गया, जिसका अर्थ है कान की बाली। यह स्थान एक हिंदू मंदिर तथा गुरुद्वारे के लिए भी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट चश्मा है हमारे पास कसोल। यह मणिकर्ण से एक किलोमीटर दूर नदी के ऊपर, यह भुंतर हवाई अड्डे से 32 किलोमीटर दूर है। यह पार्वती नदी के तट पर निखथन गाँव के विपरीत किनारे पर है। नेक्स्ट है हमारे पास खीर गंगा। यह कुल्लू से 26 किलोमीटर की दूरी पर है। यह भी गर्म पानी का चश्मा है, परंतु मणिकर्ण जितना गर्म पानी नहीं है। नेक्स्ट है हमारे पास विशिष्ट। यह मनाली से तीन किलोमीटर की दूरी पर है। ब्यास के दाएँ तट पर स्थित है। यह ऋषि वशिष्ठ और भगवान राम के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा चश्मा? विशिष्ट पानी का चश्मा। यह हिमाचल विकास निगम ने विशिष्ट गाँव से 500 मीटर नीचे तुर्की शैली के स्नानागार बनवाए हैं। चश्मे से गर्म पानी यहाँ लाया जाता है और एक बड़े टैंक में जमा कर लिया जाता है, जहाँ से उसे इन स्नानागारों में भेजा जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास ज्यूरी शिमला। शिमला के ज्यूरी में गर्म पानी का चश्मा है। यह भारत तिब्बत मार्ग पर रामपुर बुशहर के पीछे उन्नू नाला के दाएँ तट पर स्थित है। इसके बाद है हमारे पास गर्म पानी के चश्मे। तो गर्म पानी के चश्मे कौन कौन से हैं हमारे पास? तो सबसे पहले है कांगड़ा में, सॉरी, कांगड़ा में पानी के चश्मे। कोपरा, ज्वालामुखी, लुनानी, सलोल, बैजनाथ और सुलह। जो कोपरा है वो नदौन के पास ठंडे पानी का चश्मा है। ज्वालामुखी में गर्म पानी का चश्मा है और जो लुनानी है ये ठंडे पानी का चश्मा है। सलोल भी ठंडे पानी का चश्मा है जिसे कैप्टन ए कोलमैन ने खोजा था। नेक्स्ट है बैजनाथ के पास पल्लम घाटी में भी एक चश्मा है और सुलह में भी एक ठंडे पानी का चश्मा है। इसके बाद है हमारे पास हिमाचल के झरने और चश्मे। सबसे पहले है रोहिला झरना, यह मनाली के पास कुल्लू ज़िले में है। दूसरा है सप्तधारा पानी का चश्मा, ये चंबा में पंचपुला में है। धानचो झरना, ये चंबा में भरमौर के पास है। कालिका कुंड चंबा के मान में ठंडे पानी का चश्मा है। स्टूडेंट्स, इसके अलावा भी हमारे पास जैसे झरने हैं, जैसे हमारे पास है चैडविक चैडविक झरना है, आपने सुना होगा नाम चैडविक झरना। ये शिमला में समर हिल में स्थित है, आप नोट कर लीजिएगा। दूसरा है भागसूनाथ, ये भी सुना होगा आपने नाम भागसूनाथ, ये धर्मशाला में मैकलोडगंज के पास है। और नेक्स्ट है हमारे पास जोगनी झरना, जोगनी, ये भी सुना होगा आपने नाम, फेमस है सभी। ये झरना जो है तो मनाली में है। और स्टूडेंट्स आज की हमारी इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और स्टूडेंट्स आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और स्टूडेंट्स हम जो है तो आपका यहाँ पर संपूर्ण अध्ययन ही समझिए आप इसे, तो हम यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन नहीं लेके आ रहे हैं, पूरा आपको चैप्टर वाइज समझाया जा रहा है यहाँ पर कि कैसे कौन सा क्वेश्चन कहाँ कहाँ पर है। और इसके बाद हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी आपके सामने यहाँ पर लेके आएंगे, टेस्ट रखा करेंगे डेली। और स्टूडेंट्स बताएं कैसी लगी आपको ये वीडियो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.